माइक्रोशाफ्ट आफिस वर्ड में इनवाइस कैसे बनाएंगे उसको बताने जा रहा हूँ सबसे पहले हमारा माइक्रोशाफ्ट वर्ड स्टार्ट होगा जो रहा है और इसमें टेबल की मदद से हम लोग इनवाइस बनाने जा रहे हैं तो हम लोग इनश्ट मीनू की मदद से टेबल में क्लिक करते हैं और इससर टेबल पे क्लिक करके हम लोग वर्ड को बनाएंगे तो हमारा requirement एक छोटा सा है कि number of columns and number of row आप invoice कितना में बनाना चाहते हैं छोटा सा example आपके सामने हम रख रहे हैं कि हमारे पास columns का जो work है वो 5s के requirement है हम 5s लेते हैं row की requirement 16 है तो मैं 16 ले रहा हूँ आपकी requirement जितनी भी होगी यहाँ पे आप ले सकते हैं number of columns and number of rows इसको लेने के बाद आप display को okay करेंगे तो यह इस प्रकार आपको row और columns बनके आएगा इसके उपर हम लोग एक छोटा सा invoice data seat इंटरी करेंगे और इसको पूरा का पूरा invoice formula base से बनानी है तो हम लोग data इंटर करने जा रहे हैं एक layout menu command click करते हैं तोड़ा से सबसे पहले हम लोग एक borders लगाएंगे sale margin की मदद से sale को margin देते हैं इसमें भी जितनी की ज़ुरत है हम लोग ले सकते हैं five six seven जितनी की ज़ुरत है हम लोग ले सकते हैं इसे आप okay करेंगे तोड़ा सा sale आपको यह invoice में अच्छा लगेगा तो आप इस प्रकार कर सकते हैं अब data sheet को लिखने के लिए हम लोग चीजों को सबसे पहले एक एक चीज को select करते हुए हम लोग इस layout menu से merge से का काम करेंगे और जितनी की आपको merge करनी है single single हम लोग merge करने जा रहे हैं और merge करते हुए जा रहे हैं तो उपर से अभी हम लोग one two three three line on base merge किया हम ले और आगे भी merge करना चाहते हम लोग कुछ और भी content लिखना है लिखने के लिए three इदर से merge किये two इदर से merge किये इस परकार हमारा table merge होते हुए आ रहा है और इसमें data भी हम लोग आपके सामने मैं लिखते जा रहा हूं इसके अंदर में एक fonts हम लगाते हैं हमारा times new roman font पे हम लोग इसके उपर काम करेंगे यह fonts कोई fix नहीं कि आप इससे बनाईए आप अपनी हिसाब से font लगा सकते हैं एक titles हम लोगों ने लिखा जिसकी जो titles होगी वह अपना खुद का अपना एक title लिखेंगे हम लोग छोटा सा एक इस परकार का एक title लगा है इसको select करते हुए आप center लेके जा सकते हैं यह हमारा title format है control plus E लगाए यह shortcut की मदद से आप इसको center कर सकते हैं size large करना है तो इसको भी आप shortcut key की मदद से आप size को large कर सकते हैं वो कैसे shift control greater than आप shortcut keys keyboard की मदद से आप इसको बढ़ा कर सकते हैं and control B से bold कर सकते हैं हम लोग यह हमारा shortcut है size को बढ़ाना इस परकार हम लोग कर सकते हैं यह हमारा एक छोटा सा title हो गया हम लोग बना क्या रहे हैं आज मेरा classes है invoice बनाना हम लोग एक title लगाते है invoice इसको भी आप center कर लीजिए इसे भी size आप चाहते हैं तो बढ़ा सकते हैं इतनी की size चाहिए उतनी की size आप बढ़ा सकते हैं इस परकार आपका आपका सरी है आगे का content है वह हम लोग type करते हुए चलेंगे इस परकार टेबल डेटा की अंदर आप dot line की मदद से थोड़ा से आप dot चल सकते हैं ठीक है इस परकार आप dot लगा सकते हैं यह अपना view of controlling है आप कर सकते हैं इसके उपर और हम लोग इसके उपर line को करते जा रहे हैं dot line लगाते हुए जा रहे हैं second column में हम लोग लिक रहे हैं हमारा invoice date होगा इसमें भी dot लगा के काम करेंगे तो इस परकार काम कर सकते हैं इसके उपर आप थोड़ा सा light कर लिजे control B से bold कर लिजे इस परकार एक title लगा देजे अब इस invoice के उपर एक title बनाते हैं क्या करना है पहला columns आप सिर्य लंबर लीजिए item name लीजिए rate लीजिए quantity लीजिए total price लीजिए इस परकार हमारा छोटा सा यहां पर एक working हुआ कि यह एक title हमारा है इस titles को control B से bold कर दीजिए and control E से center कर लिजिए तोड़ा attraction में आएगा आपका work इस पूरे table के अंदर में जो जो चीज आपको center करनी है यहां तक करनी है वह आप कर सकते हैं अब यहां से हम लोग items list कितनी items लेनी है है उतनी items हम लोग यहां पर ले सकते हैं हम लोग totally यहां पर six items ले रहे हैं इस six items के पूरे columns को center कर लेंगे आइटम्स जो आप खरीद रहे हैं वह इस items का नाम लिख दीजिए जैसे हमको इरेजर यह नम नम आफ आइटम्स इतना सारा जितनी की जोरत है नम आइटम्स हम लोग बना सकते हैं रिट चार्ट क्वाइंटिटी हम लोग अपने हिसाब से बनाएंगे कितना पीसे हम हमें जोरूरत है 20 15 45 65 55 इस परकार हम लोग लिख सकते हैं 10 20 34 15 70 15 यह हमारा रेट आइटम्स का यह हमारा क्वाइंटिटी लिखती है अब इन सभी चीज को इस जगार पर हम लोग कैसे बनाएंगे इसके लिए हमारा एक मेन्यू है जिसका नाम है लेयाउट इसमें हम लोग फर्मूला की मदद से इन सभी चीजों का कैलकुलेशन कर सकते हैं तो आप सबसे पहले लेयाउट मीनू जाएंगे टेबल्स के रिफरेंस में और फर्मूला ऑप्शन पे जाएंगे इसमें एक छोटर सा बॉक है इस बॉक्स के अंदर एक फर्मूला पिस्ट करनी है इक्वल पी आर ओ डी यू सी टी प्रोड़क्ट का एक फर्मूला लिखेंगे इसमें हम लोग लेफ्ट का कंडिशन लगाते हैं लेफ्ट की लगाते हैं क्योंकि हमारा लिखा हुआ नंबर है उसके हिसाब से इस परक इस परकार आप पूरे आइटम्स के रेट को आप निगाल सकते हैं फर्मूला में जाएंगे इस पर आप प्रोड़क्ट लिखेंगे एक बार इस फर्मूला को आप कॉपी कर लीजिए तो आप बार बार आपको टाइप करने की ज़ुरत नहीं पड़ेगी उसकी मदद से, copy की मदद से आप बार-बार इस formula में जाएंगे paste करते हुए चले जाएंगे formula को यह data sheet आपका निकलते हुए चला जाएगा इस परकार हम लोग invoice में formula based MS Word के अंदर में काम करने के लिए इस परकार आप काम कर सकते हों, बना सकते हों आगे का processing कुछ और भी है, जो हम लोग करने जा रहे हैं, कुछ sales और भी merge कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे जिसमें हम लोग function की मदद से और भी function इसमें काम करेंगे, बीच में दो-दो का merge करते हुए जा रहे हैं हम लोग यहाँ पे जिसमें हम लोग लिखेंगे अब दिखाएंगे कि हमारा ग्रोस टोटल कितना आया तो ग्रोस टोटल आप लोग लिखेंगे ग्रोस टोटल इसको भी आप सेंटर कर लीजिए मतलब इस पूरे कॉलम्स को आप सेंटर में लेकर रख लीजिए वह हम लोग काम करेंगे इसमें हम लोग एक GST का एक function लगाएंगे 12% लगाते हैं उसके बाद करेंज चार्ज का भी हम लोग लगाते हैं टू परसेंट लगाते हैं एक हमारे पास आ रहा है अब फाइनली विल में हम लोग कितना प्रेमेंट होगा तो इस परकार हम लोग यहां पे नेट टोटल का एक कॉलम्स बनाएंगे यह हमारा formula based data है यह भी इसमें हम लोग data state पर बनाएंगे इस last वाले columns के लिए हम लोग यहां पर merge रखेंगे अब इस जगा पर भी formula based बनेगा हमारा तो फिर आपको जाना होगा कि जगा पर formula के ऊपर में हम लोगों को लिखने के लिए formula based में इन सभी को कि हम लोगों को उपर से नीचे की और आनी है तो हम लोग सम अबब की मदद से इस जगा पे इस invoice में आप लगा सकते हैं यह आपका total बनके आगा यह आप इन सभी को भी आप बोल्ड कर लीजे अच्छा लगेगा थोड़ा से light आएगा आपके पास इसमें देखने के लिए और भी आब आब आपको टैक्स लगानी है तो हम लोग total के ऊपर वर्क करते हैं फिर गोई formula के बेस पे जाएंगे इक्वल साइन लगाएंगे 8680.00 इंटू 12 परशेंट का साइन लगाएंगे 0.00 लगाएंगे इस परकार आपको यहां आपको निकल के बतायागा कि कितनी की GST निकली है फिर आ रहा है आपके पास कैरेज चार्ज तो कैरेज चार्ज भी आप निकाल सकते हैं यह भी आपको प्रमुलावेस का इन वाइस के ऊपर आप फिर से एक बार फॉर्मुला में जाएए फाइनली इस इकल टू हमारा ग्रॉस टूटल कितने बताया 8680.00 प्लस की साइन दीजिए आपका GST चार्ज कितने आ रहा है 1041.60 प्लस फिर आपको कैरेज चार्ज कितनी जा रही है 173.60 एंड नमबर फॉर्मेट 0.00 है आप इस जगा पे ओके कर लेंगे तो इस परकार Microsoft Word में simply formula-based पी मदद से इस invoice chart को हम लोग बना सकते हैं हमारा formula-based data है इस परकार आप कर सकते हैं और यह कुछ बचा हुआ columns बच रहा है इसको आप select कर लीजिए और merge कर दीजिए यह columns आप अपने signature columns के लिए यूज कर सकते हैं जो भी आप keeping पे काम करते हैं इस जगा पे अपना data sheet को डाल सकते हैं तो दोस्तों Microsoft Word में इस परकार invoice formula-based data की मदद से बना सकते हैं थैंक्स और भी बच्वाइ